नमस्कार दोस्तों चंडी अड़ बूटीक में आपका स्वाबत है दोस्तों आज मैं आपके लिए एक कुर्ती का बहुत ही सुन्दर सटीजाई लेकर के आया हूं जिसके लिए मैंने यहां पर एक लैस लिए है यह हम कली दार कुर्ती तयार करेंगे लैस लगाते हुए और ब एकियार करेंगे लगाते हुए और एक कंला करेंगे गले भी में लाइस लगानी है तो दोस्तों अगर अबर तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब दरें ताकि आपको हर आने वाली वीडियो की अफटेट मिलती रहे तो सबसे पहले हमें यहापे गले की कटिंग करनी है गले की कटिंग के लिए मैंने यहापे यह बुक्रम ली वी है जिसकी चोड़ाई तकरीवन हमारी होगी 9 इंच की हमें ब्रोड लेंथ रखनी है 6 इंच तो हम यहापे 3 इंच पर निसान लगाएंगे इस परकार से और डीप लेंथ रखनी है हमें 7.5 इंच पर निसान लगाएंगे कि एक निसान उपर से लगाएंगे तकरीवन जहां तक वेष्ट का नाप आता है कमर का वहां तक हमें लेस लगानी है तो एक निसान नीचे तक लगाएंगे अब हम इस निसान पर आधा इंच का गैप रखते हुए इस प्रकार से यहां पे save डाल देते हैं 5 save वाली save आप कोई भी कर सकते हो यहां पे sweet art भी डाल सकते हो गोल भी डाल सकते हो यह आपकी इच्छा है और इस निसान को हम नीचे तक ले आते हैं इस परकार अब हम इन्ही निसानों के उपर cutting कर लेते हैं अब हमने बाहर की साइड एक निसानों लगाना है आदा से पोना इंच का इस परकार से और इस निसान पे भी हम कटिंग कर लेते हैं इस परकार से हमने गले की यहां पे complete cutting कर ली है अब हमें यहां पे निसान लगाने हैं जो हमने श्ट्रेट सिधी लाइन डालनी है लैस के साथ में तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा यहां पे जो हम cutting करते हैं अस्तर तो हम proper same cutting करते हैं और एक इंच हम extra cutting करते हैं यह main fabric यहां पे जैसे मैंने यहां तक हमारा अस्तर है और यहां पे एक इंच हमने extra cutting किया है इस परकार से पूरी लंबाई के अनुसार है पूरी लंबाई में जैसे एक एक इंच एक्ट्रा कटिंग कर लेते हैं इस परकार से ताकि जब हम यहां पर लेस्ट दवाएंगे अंदर की साइड तो जितना यह एक्ट्रा मार्जन होता है यह इसमें कवर हो जाता है तो अब हम अस्तर को अलग कर लेते हैं और यहां पर जो हाफ हिस्सा कर लेते हैं जैसे हमारा चार इंच है तो हम यहाँ पे दो इंच पे इत निसाल लगा लेंगे इस परकार तो टोटल यहाँ पे देखेंगे तो पांच इंच हो जाता है तो इसी परकार यहाँ पे भी हम पांच इंच पे निसाल लगाएंगे और इस साइड भी पा एक साइड हमने यहार पी निसान complete कीए है अब हम दूसरी साइड इस परकार से पलट लेते हैं और यहार पे भी हम 5-5 इंच पी निसान लगाते हैं अब यहार पे भी हम बिल्कुल सीदा इस परकार से लाइन लगाएंगे इस परकार दोस्तों हमने यहां पर दोनों निसान कम्प्लीट कर लिया है जिनमें हमें यहां पर गोटे वाली लेस लगानी है यह हमारी इस परकार से आएगी एक लेस इधर से आएगी और दूसरी लेस हमारी इस साइड से आएगी इस परकार कि यां पे सेंंटर में गला आएगा और गल्डोकार भी लगाएगा तो इस परकार से हमारा बहुत संदर्शा डिजाइन बने तो दोस्तों जैसे हमने कटिंग तो यहां पे कंप्लीट कर लिए है और निशान भी कंप्लीट कर लिए है अब हमें सबसे पहले गला पेश्ट करना है अस्तरवाले के फैवरिक के उपर और उसके बाद मैं आपको लगाने का और इसको इस्टिच करने का तरीका बताऊंगा इस तेचिंग सबलोत सबसे फैल हम कि निशान लगाएंगा इनके उपर हमें फुराइं लाし लगानी है इंगार। इस तरीके से ररक्खेंगे उल्टी साइल लैस, और इस पर्कार से निशान लगाएंगे। मिशाल के उपर बीच ओ पीच रखते हुए यहां पर इस परकार से लगाएंगे लेट के लगाएंगे के बीच करबाएंगे लेट बीच कर दोमिशाम पर कि अर्णर ही कतार ऑ़ें अजयंगे लेट कर दो सचते हुए भाएंगे इस परकार से जब लेस लग जाएगी अब हम इसको यहाँ पर उपर की सिलाई ही लगाएगे तो इस परकार से पलटते भी लगाएगे ऐसे इस तरीके से तो यहाँ पर यह इस तरीके से अंदर की साइड दब जाती है और यहाँ पर उपर से हम सिलाई लगाएगे अज़ आएगे अज़गे अज़ आएगे यहाँ पर की साइड पर उपर यहाँ पर इस तरीके से तरीके साइड देड भी लगाएगे झाल झाल इस परकार दोस्तों हमने एक साइड में बड़ी ही खुशूरते से यहां पे लैस को कमप्लेट की है सेम इसी तरीके से हम दूसरी साइड भी लैस को कमप्लेट कर लेते हैं इस परकार दोस्तों हमने जैसे एक साइड में यहां पे लैस कमप्लेट की थी दूसरी साइड में भी लेस को इस तरिके से complete कर लिया है और अस्तर हमने यहाँ पर joint कर लिया है अब अस्तर joint करने के बाद हम यहाँ पर गला तियार करेंगे गला हमने यह paste किया हुआ है यह हमने गला cutting किया था उसको अस्तर के उपर paste कर लिया है और यहां पर बाहर की साइट आदा आदा इसका मार्जन रखते हैं इस प्रकार से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेते हैं कटिंग करने के बाद बाहर वाले कपड़े को हम यहां पर मुक्तरम के उपर फोल्ड कर लेते हैं इस प्रकार से आगे की साइड भी सेम तरीके से फोल्ड करेंगे दोनों साइड से फोल्ड करने के बाद अब हम फ्रेंट भी जॉयंट करेंगे इस परकार से रखेंगे फ्रेंट को उपर की साइड और यहां पर रखेंगे गला इस तरीके से सेंटर पोइंट का ध्यान रखते वे यहां पे हम बुकरम के साथ सिलाई लगाते हैं साथ सिलाई लगाते हैं नढाश सिलाई रखते हैं वे यहां यहां पोईवड़न ग्याई दोवड़न इस परकार से हमने सिलाई कम्प्लेट की है बुक्रम के सासा अब हम एक पेर का मर्जन रखते हैं और इस परकार से कटिंग कर लेते हैं यहां पर सेंटर में कट करेंगे और नौक आएगी जहां पर नौक के निजदेक तक इस तरीके से कट लगाएंगे जहां पर गोलाई आती है हम आप इस परकार से कट लगाते हैं अब हम बुक्रम वाले वाले को अंदर की साइड फोल्ड कर लेते हैं इस परकार से इस परकार दोस्तों हमने यहां पर गलत तयार किया है अब हमें लेस लगानी है लेस हम इस परकार से लगाएंगे निचे से इस तरीके से रखते हुए आव में अभाएंगे को में इस फिए कर एक जा कर चौब थール कि अरन ड्सिर्टा सबुड़ाई कि अरता जा ख jack ける जा खिर, कि जा कि Moria a खिर जा खिर एक साइड में हमने इस परकार से यहां पर लैस कम्प्लीट की है अब हम सेम इसी तरीके से दूसरी साइड भी नीचे की साइड रखेंगे लैस को और सेम तरीके से यहां पर कम्प्लीट करेंगे इस परकार दोस्तों हमने इस दूनों साइड लैस कम्प्लीट कर लिये हैं अब हम नीचे की साइड एक पट्टी लगाते हैं जहां तक हमें गला त्यार करना है वहां तक इस प्रकार से नीचे की साइड रखेंगे पट्टी को और जितना भी हमें गलत यार रखना है यहां से हम नाप लेते हैं गले की लेंद और यहां पे दोनों साइड इस प्रकार से सिलाई लगा लेते हैं कि इस प्रकार से से साइड बार इस प्रकार से सिलाई का लेते हैं इस प्रकार दोस्तों हमने बड़ी ही खुब भजूरती के साथ यहां पर यह फ्रेंट डिजाइन कम्प्लीट किया है दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्ली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को सेर्वे लाइक जरूर करें धन्यवाद दोस्तों